Hello everyone, welcome to genique education. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। transportation engineering में ट्रैफिक इंजीनियरिंग आपका चैप्टर चल रहा है और उसमें बहुत ही शानदार तरीके से दो लेक्चर हो चुके हैं, जिसमें हमने काफ़ी सारे बेसिक पॉइंट्स के बारे में बात की है और जो आपके एग्जाम में एक एक नंबर के डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, कुछ छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स, मतलब कुछ छोटे छोटे फॉर्मूले थे जिसमें न्यूमेरिकल बन जाते हैं, बहुत छोटी छोटी चीज़ें थी। तो अगर आपने किसी रीज़न से उसे मिस कर दिया तो ज़रूर उसे देख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जल्दी से जल्दी पहले लेक्चर को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में। और अब हम लोग चलते हैं किस पे, अपने लेक्चर की तरफ। आज हमें बात करनी है जो आपने बात हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी में। ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी में हमने सारी चीज़ें डिस्कस कर ली थी। अब हमें बात करनी है किसकी, इस ट्रैफिक वॉल्यूम का जो डेटा हमें हमारे पास निकल के आया है जिस भी तरीके से, चाहे मैकेनिकली या मैनुअली, उसको हमें कैसे रिप्रेजेंट करना है, कैसे हमें उसको प्रेजेंट करना है, ठीक है। तो हेडिंग डालते हैं यहाँ पे presentation of traffic volume data. आप लोग कॉपी पेन लेकर के तैयार हो जाइए, ओके। यहाँ पे हम लोग लिखते हैं presentation of, presentation of traffic volume, presentation of traffic volume data, यानी कि आपने जो ट्रैफिक का वॉल्यूम निकाला है, ठीक है, उस डेटा को कैसे आप प्रेजेंट करोगे, यानी कि अगर आपसे कोई रिपोर्ट मांगता है तो किस तरह से उसको आपको प्रेजेंट करना है, ठीक है। तो उस चीज़ों के बारे में हमें देखना है। तो सबसे पहला है आपका जो, ठीक है, वो है आपका एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक, ठीक है। क्या है, एनुअल एवरेज डेली, ठीक है, daily traffic, annual average daily traffic. First तो आपका ये है, इसको शॉर्ट में हम क्या बोलते हैं, A A D T, A A D T, okay. अब क्या है, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक जो होता है, इसका फॉर्मूला होता है, यानी कि एक साल में, ठीक है, कितना, ठीक है, ट्रैफिक आपके पास आया है और उसके हिसाब से हम एक दिन का निकालते हैं, ठीक है, एवरेज, एवरेज निकाल, यानी कि मान लेते हैं किसी एक जगह पे ट्रैफिक काउंट किया गया कि कितनी गाड़ियां पास हुई, कितनी गाड़ियां आई, और उनका एक दिन का डेटा हमें निकालना है, ठीक है। तो हमारा यहाँ फॉर्मूला क्या बनेगा, A A D T equal to क्या होगा, टोटल नंबर ऑफ व्हीकल, ठीक है, throughout year, total number of vehicle throughout year क्या होगा, total number of vehicle throughout a year, throughout a throughout year upon क्या होगा आपका, अब एक साल का है तो यानी कि 365 से डिवाइड कर देंगे, किससे, 365 से, ठीक है। ये हो जाएगा क्या आपका एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक, इससे निकल जाएगा। अब अगर बात करें हम लोग, ठीक है, ये तो हो गया आपका एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक। अगर हम लोग बात करें किसकी, एनुअल एवरेज आवरली वॉल्यूम की, ठीक है, annual, annual average hourly volume, annual average hourly volume, ठीक है। तो ये क्या है आपका A A H V, annual average hourly volume की अगर बात करें तो ये जो ए ए डी टी आया है, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक आया है, ये तो हमारा एक दिन का डेटा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, ए ए डी टी, और आवर्स का निकालना तो एक दिन में 24 घंटे, तो हमें 24 से डिवाइड कर देना। ये बन गया आपका क्या, एनुअल एवरेज आवरली वॉल्यूम, यानी कि आप एक घंटे का डेटा निकाल लिए किसी एक जगह, पर्टिकुलर जगह का। ओके, ये हो गया आपका एनुअल एवरेज आवरली वॉल्यूम। फिर थर्ड आपका क्या होगा, यहाँ पे इसको थर्ड देखते हैं। थर्ड आपका क्या है, थर्ड एनुअल एवरेज, यहाँ पे लिखते हैं annual average week days, week days traffic, क्या है, annual average week days traffic, ठीक है। अब annual average week days traffic का क्या मतलब है, देखिए जनरली क्या होता है, जैसे जो बड़े-बड़े मेट्रोपॉलिटन शहर हैं, बड़े शहर हैं, मेट्रो शहर हैं, ठीक है, या नगर निगम कह सकते हैं, बहुत बड़े-बड़े, ठीक है, तो उन जगहों पर क्या होता है कि जैसे जो वीक के में, अ, सात, वीक में सात दिन होते हैं, तो जो मंडे टू फ्राइडे होता है इन दिनों ज़्यादा भीड़ होती है, सैटरडे और संडे को भीड़ कम होती है। तो वीक डेज ट्रैफिक हमें निकालना है, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपके क्या होते हैं वीक डेज, यानी कि जो वीक डेज हैं वो कितने होते हैं, ठीक है, बावन सप्ताह होते हैं एक साल में, ठीक है, बावन वीक, फिफ्टी टू वीक्स। तो अब हमें क्या उसमें से सिर्फ हमें फाइव डेज लेना है, तो क्या करना है, बस ये बहुत ही आसान है। इसमें हम क्या लिखेंगे, आपका फॉर्मूला क्या बनेगा, A A W D T, A A W D T, annual average week days traffic, ठीक है, annual average week days traffic क्या बनेगा, total number of vehicle, total number of vehicles in week days, in week days of year, ठीक है, एक साल के वीक डेज में कितने टोटल नंबर ऑफ व्हीकल आए, ठीक है। अभी कैसे पता चलेगा, इसको हम डिवाइड करेंगे 260 से। ये 260 से ही डिवाइड क्यों किए, क्योंकि 260 क्या है, 52 वीक होते हैं एक साल में, और कितना पाँच दिन हमें लेना है, मंडे से फ्राइडे कितना होता है, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, पाँच दिन, यही पाँच दिन है, 52 इंटू फाइव करेंगे यही डेटा आएगा 260। तो यहाँ से आपका क्या निकल के आ जाएगा, annual average week days traffic. अब फोर्थ अगर बात करें फोर्थ आपका है क्या है, एवरेज डेली ट्रैफिक। क्या है आपका, एवरेज डेली ट्रैफिक। यहाँ पे लिखते हैं एवरेज डेली ट्रैफिक। ओके, देखिए एवरेज डेली ट्रैफिक क्या है आपका, एवरेज डेली ट्रैफिक यानी ए डी टी, यानी कि आप लोग पूरे साल भर की बात नहीं कर रहे हो, किसी, ठीक है, यानी किसी दिन की, किसी हफ्ते की, किसी महीने की बात कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा, total number of vehicle, total number of vehicle, total number of vehicle in a week और month but less than a year, but less than a year, यानी कि एक साल से कम लेना है। अब आप पूरे साल भर का ले लोगे तो फिर तब तो बन जाएगा, क्या बन जाएगा, ए ए डी टी, ठीक है। इसको यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। देखिए ये आपका क्या बनेगा, total number of vehicle in a week और month but less than a year. ये आपका किससे डिवाइड करोगे, जब वीक की बात आ रही है तो ये सेवन से, या फिर आपका किससे करोगे आप लोग, थर्टी से, सेवन या फिर और लिख देते हैं थर्टी। अब सेवन क्यों लिया, क्योंकि ये एक वीक में सेवन डेज होते हैं तो वीक, और थर्टी किसके लिए, मंथ के लिए, ठीक है, एक एक महीनों के लिए, ठीक है। यानी कि एक महीने में आपका कितनी गाड़ी मूव हुई, तीस से डिवाइड कर दोगे, ठीक है। बाकी सेवन से किससे निकल, सेवन से क्यों करेंगे, ताकि वीक का निकल जाए, ओके। और यहाँ पे क्या था आपका, वीक डेज था, यानी कि पूरे सातों दिन का नहीं था, मंडे से लेकर के कितने, फ्राइडे तक का था, ओके। देखिए ये हो गया क्या आपका एवरेज डेली ट्रैफिक। आपको इसमें बहुत ज्यादा, ठीक है, ये जो ए ए डी टी है इसको याद रखना जरूर, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कभी-कभी डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, फॉर्मूले के रूप में। तो ये हो गया क्या आपका, ये तो हो गया एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक या इन सब चीजों से रिलेटेड चीजों के बारे में। अब दूसरा तरीका क्या है, ठीक है, ये तो हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका आपका क्या है, दूसरा तरीका होता है आपका ट्रेंड चार्ट, ठीक है। क्या है आपका, यहाँ पे लिखते हैं ट्रेंड चार्ट। ट्रेंड चार्ट, देखिए ट्रेंड चार्ट क्या होता है कि इसमें हम एक चार्ट बनाते हैं, ठीक है, और उसमें दिखाते हैं कि आपका जो, अ, ट्रैफिक में, ट्रैफिक वॉल्यूम में ग्रोथ हुई है वो एनुअली किस तरह से हुई है। और इधर हम दिखाते हैं क्या, यहाँ दिखाते हैं design आवरली वॉल्यूम, ठीक है, design आवरली वॉल्यूम, ठीक है, या सॉरी design आवरली वॉल्यूम नहीं, design आवरली ट्रैफिक, या इसी को लिख दें यहाँ पे हम ए डी टी दिखाते हैं डायरेक्ट, ठीक है। यहाँ क्या दिखाएंगे हम, A A D T, A A D T, और इधर हम दिखाएंगे क्या, जैसे जीरो से शुरू हुआ, ठीक है, यहाँ पे कर देते हैं two thousand, two thousand one, two thousand two, two thousand three, इसी तरह से ये डेटा बढ़ता जाएगा, ठीक है।
और इसमें आपका दिख जाएगा वेरिएशन की, कि जैसे 2000 में कुछ ट्रैफिक इतना था, ठीक है, फिर इधर कुछ बढ़ गया, कुछ इधर, ठीक है, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक के हिसाब से आप इसको दिखा देंगे, ठीक है। और इसमें एक चीज क्या होती है कि ये लगभग हर साल 5 टू 7.5% बढ़ जाता है। कितना? 5 टू 7.5% इंक्रीज होता है, ठीक है। यहाँ पे इसको लिख सकते हैं कि rate of growth of traffic कितना लगभग आपका 5 टू 7%। यहाँ पे लिख देते हैं इसको rate of growth, rate of growth of traffic is, rate of growth of traffic per annum, ठीक है, per annum, per annum is 5 to 7.5%। Okay, ये हो गया आपका क्या, ट्रेंड चार्ट के बारे में। अब इसी तरह दूसरा और भी कई सारे तरीके हैं प्रेजेंट करने के, ये दूसरा तरीका था। तीसरा तरीका आपका क्या है, यहाँ पे लिखते हैं आवरली, डेली, वीकली और seasonal, seasonal variation, variation chart. देखिए कभी-कभी क्या होता है कि किसी पर्टिकुलर आवर में या किसी पर्टिकुलर दिन में या किसी पर्टिकुलर वीक में या फिर किसी पर्टिकुलर सीजन में, किसी एक स्थान मतलब किसी किसी विशेष दिन पे क्या होता है कि आपका जो ट्रैफिक होता है उसमें वेरिएशन हो जाता है, ट्रैफिक के वॉल्यूम में वेरिएशन हो जाता है, तो उसके लिए ये चार्ट प्रिपेयर किया जाता है। जैसे अगर बात करें तो सुबह के टाइम पे लगभग 8 से 10 के बीच में ट्रैफिक ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि सभी लोग ऑफिस जाते रहते हैं, स्टूडेंट्स स्कूल जाते रहते हैं या कॉलेज जाते रहते हैं, ठीक है, सब अपने अपने काम पे जाते रहते हैं, दुकानदार अपने दुकान की तरफ जाते हैं, ठीक है। अभी कोविड की सिचुएशन चल रही है तो हो सकता है स्टूडेंट कॉलेज नहीं जा रहे हैं अब, ठीक है, स्कूल नहीं जा रहे हैं, बाकी लोग अपना काम कर रहे हैं, ठीक है, तो उस टाइम थोड़ा भीड़ ज़्यादा रहती है, ये एक तरह से कर सकते हैं आवरली। डेली की अगर बात करें तो जैसे जब आपका मंडे होता है या ट्यूसडे होता है, ठीक है, या किसी स्पेशल दिन, ठीक है, किसी जैसे किसी दिन मेला वेला लगा है या फिर कोई ऐसा स्पेशल जैसे किसी दिन शहर में अब आपके कोई नेता मंत्री आए तो उस दिन भीड़ चहल पहल थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, तो उसको हम थोड़ी देर के लिए समझ सकते हैं डेली। वीकली में क्या है कि वीकली में आपका किसी पर्टिकुलर वीक में, ठीक है, जैसे कोई फेस्टिवल चल रहा है या कोई आयोजन हुआ है एक हफ्ते का, ठीक है, तो उस टाइम पे क्या होता है एक हफ्ते भीड़ ज़्यादा रहती है। जैसे दिवाली के समय में 4-5 दिन 10 दिन पहले से भीड़ बढ़ जाती है, ठीक है, और उसके बाद फिर जैसे ट्रेनों में लोग आना जाना शुरू कर देते हैं, अपने घर की तरफ आते हैं, ठीक है, तो उस तरह से। और सीजनल वेरिएशन मतलब किसी पर्टिकुलर सीजन में, यानी कि किसी रीजन से किसी जगह पे अचानक से भीड़ बढ़ जाए, तो उसके लिए जो चार्ट प्रिपेयर किए जाते हैं वो हो जाते हैं क्या आपके डेली, आवरली, वीकली और सीजनल वेरिएशन चार्ट। ओके, अब इसके बाद हम लोग बात करें अगर, ठीक है, तो ये तो थर्ड तरीका हो गया। फोर्थ आपका क्या है, फोर्थ आपका है वॉल्यूम फ्लो डायग्राम। फोर्थ आपका है क्या है? Volume flow diagram, volume flow diagram. तो ये देखिए, ये वॉल्यूम फ्लो डायग्राम जो होता है ये जनरली यूज किया जाता है किसके लिए? Design ऑफ इंटरसेक्शन, यानी कि इंटरसेक्शन के design के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ लिख देते हैं it is used for design of, design of intersection, intersection यानी कि वॉल्यूम फ्लो। जैसे देखिए इंटरसेक्शन क्या है, कुछ इस तरह से आपकी रोड है और इसमें एक चीज क्या होता है कि जितना ट्रैफिक इन हो रहा है उतना ही ट्रैफिक आउट होगा, तो वॉल्यूम का जो फ्लो हो रहा है वो हम, हम इसमें दिखाते हैं, वॉल्यूम फ्लो डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें दूसरा पॉइंट हम लिख सकते हैं कि एक तो ये आपका इंटरसेक्शन के design के लिए होता है, दूसरा होता है कि नंबर ऑफ व्हीकल जो हो रहा है, ठीक है, number of, number of vehicles entering, number of vehicles entering into intersection, ठीक है, number of vehicle entering into intersection, number of vehicle entering into intersection is same as, same as या equal to is equal to number of vehicles, number of vehicles, ठीक है, going out, going out from intersection, या कह सकते हैं बस इतना ही लिख दीजिए, इंटरसेक्शन दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। समझ में आ रहा है कि एक, मतलब कि इस इंटरसेक्शन में जितने व्हीकल अंदर गए तो ये बाहर निकलेंगे, ठीक है, तो उससे वॉल्यूम फ्लो आप दे सकते हैं कि वॉल्यूम जो भी आपका ट्रैफिक का वॉल्यूम जो फ्लो हो रहा है, ठीक है, उस वो चीज़ हम इस डायग्राम से देख सकते हैं, ठीक है। और ये स्पेशली यूज किया जाता है किसके लिए? Design ऑफ इंटरसेक्शन, ठीक है, इंटरसेक्शन के design में ये यूज किया जाता है, ठीक है। पेन का कलर चेंज करते हैं आप, ओके। तो ये हो गया आपका क्या, वॉल्यूम फ्लो डायग्राम। और फिफ्थ है आपका, ठीक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, फिफ्थ है आपका, यहाँ पे लिखते हैं thirtieth highest, thirtieth highest hourly volume, thirtieth highest hourly volume. इसमें ये किया जाता है, देखिए इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। इसमें ये किया जाता है कि जैसे आपसे किसी ने डेटा मांगा कि मान लीजिए आप मान लेते हैं कि आप गाजियाबाद में हो किसी जगह पे, ठीक है, गाजियाबाद में एक स्थान है वैशाली, ठीक है, मेट्रो भी है उस जगह, तो किसी मान लीजिए किसी उस जगह के किसी इंजीनियर ने आपसे डेटा मांगा कि इस जगह पे कैसे हमको रोड बनाए, कहाँ कहाँ जाम लगता है, क्या जाम ज़्यादा लगता है, तो उसके लिए हमें रोड की विड्थ या लेन बढ़ाने की ज़रूरत है कि नहीं है, क्या कैसे, तो ये चीज़ हम कैसे design करते हैं, ठीक है। अगर देखते हो कहीं पे बहुत ज़्यादा जाम लग रहा होता है तो आजकल क्या होता है, करते नहीं कि वहाँ पे हम ओवरफ्लो ओवरब्रिज बना देते हैं, या अगर रेलवे क्रॉसिंग है तो नीचे अंडरपास या ओवरब्रिज बना देते हैं, ठीक है, या डाइवर्जन बना देते हैं, ठीक है, या एक और रास्ता बना देते हैं, ठीक है, या लेन बढ़ा देते हैं, या आपका विड्थ बढ़ा देते हैं, ठीक है। अगर सिंग, जैसे सिंगल लेन है तो डबल लेन कर देते हैं, ठीक है। बीच में आपका डिवाइडर वगैरह बनाते हैं जिससे आपका जो ट्रैफिक है वो एक दूसरे को प्रॉब्लम ना क्रिएट करे। तो ये सब काम किए जाते हैं, बट ये काम ऐसे ही नहीं कर दिए जाते हैं, ठीक है। उसमें भी ये होता है, देखा जाता है कि कितने बार जाम लग रहा है, ठीक है। तो इसमें का मतलब ये होता है थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम का मतलब ये होता है कि किसी एक साल में, ठीक है, किसी एक साल में मान लेते हैं, ऐसा समझते हैं कि इतना ये रोड है, जैसे गाजियाबाद के वैशाली में बात करते हैं तो वैशाली में, ठीक है, किसी रोड पे, पर्टिकुलर रोड पे एक साल में, ठीक है, किसी एक जगह से सौ व्हीकल से कम ही जा रहे हैं हमेशा, ठीक है, और साल भर में बस उनतीस बार ऐसा हो रहा है, कितना, ट्वेंटी नाइन टाइम्स, ठीक है, ट्वेंटी नाइन टाइम्स ऐसा हो रहा है, उनतीस बार ऐसा हो रहा है कि ये व्हीकल की जो संख्या है वो सौ से क्रॉस कर जा रही है, मोर देन कितना हो जा रही है, हंड्रेड हो जा रही है, मोर देन हंड्रेड। तो अब क्या है कि अकॉर्डिंग टू हमारे यहाँ जो नियम चलता है, ठीक है, उसमें क्या है कि अगर उनतीस बार से ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो रहा है, बिलो उनतीस है, यानी कि ये उनतीस बार से कम बार ऐसा हो रहा है कि आपका जो ट्रैफिक वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो रहा है, तब हम उसके लिए ज़्यादा दिक्कत, ज़्यादा परेशान नहीं होते हैं, ठीक है, जैसा है वैसा चलने देते हैं। हम इतना मान लेते हैं कि साल भर में इतना नॉर्मली चल जाएगा, कितना बार अगर जाम लगता है तो आदमी मैनेज कर लेगा, ठीक है, हर बार सेम आदमी उसी जाम में नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये, लेकिन अगर यही विदेशों की बात करें जैसे अमेरिका वगैरह की, तो वहाँ पे वो लोग क्या करते हैं कि इसी चीज़ को, ये जो ट्वेंटी नाइन टाइम्स है ये फोर्टीन टाइम, वहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ हमने थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम लिया है, वो क्या करते हैं टेंथ, ठीक है, टेंथ या इसी को क्या कर देंगे वो लोग, आपका यहाँ पे क्या बन जाता है आपका वो <clears throat> फिफ्टींथ, ठीक है, टेंथ या फिफ्टींथ के लिए डिजाइन करते हैं, फिफ्टींथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम, यानी कि चौदह बार अगर क्या हो रहा है कि वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तब तक के लिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर उससे ज़्यादा हुआ तो वो उसके लिए डिजाइन कर देते हैं। अब उस डिजाइन में करेंगे क्या अपना, ठीक है, जैसे जो मैंने बताया कि लेन बढ़ा देना, ठीक है, या विड्थ में देखना, ठीक है, फिर ओवर ब्रिज, अंडर पास, ये सारी चीज़ें जो भी वहाँ पे चीज़ें पॉसिबल हो सके, ठीक है। तो ये भी एक तरीका होता है आपका प्रेजेंटेशन का ट्रैफिक वॉल्यूम का। अब इसमें क्या होता है कि आपका अकॉर्डिंग टू आईआरसी, ठीक है, इसी को हम लोग, ठीक है, हम लोग इसको एक और चीज बोलते हैं, इसका दूसरा नाम भी है आपका design hourly volume, design hourly volume, ठीक है, इसको एक इस नाम से भी जानते हैं। और होता क्या है design आवरली वॉल्यूम या थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम जो होता है, ये design लिखते हैं यहाँ पे, design hourly volume, equal to कितना होता है, seven to eight percent of कितना, ए, ए ए डी टी, ठीक है, ए ए डी टी क्या था इसका मतलब, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक, इसका यही मतलब था। तो यानी कि आपका क्या हो रहा है कि एक साल में, ठीक है, लगभग अरे design आवरली वॉल्यूम जो होता है वो सात से आठ परसेंट होता है किसका, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक का, ठीक है। अब एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक जो आप देखे हो, ठीक है, जैसे इसके पहले जो भी हमने डिस्कस किया था, क्या था, एक दिन में कितना ट्रैफिक आ रहा है, ठीक है, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक, और उससे इसका जो वैल्यू आएगा, ठीक है, मान लेते हैं आपका हंड्रेड आया है इसका वैल्यू, तो उसका सात से आठ परसेंट होता है आपका क्या, थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम, समझ गए, ठीक है, ये होता है आपका थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम। इसमें भी इसी तरह से चार्ट बनता है, ठीक है, एक तरफ आपका क्या रहता है, एडीटी रहेगा, ठीक है, एडीटी, और दूसरी तरफ आपका क्या रहेगा, दूसरी तरफ आपका बाकी सारी चीजें होती हैं, ठीक है। इसको हटाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपका जो है, ठीक है, ये हो गया आपका क्या, यहाँ पे आपका फिनिश हो गया ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी। क्या हो गया आपका, ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी। अब आपका जो है दूसरा टॉपिक क्या था, ठीक है, दूसरा जो हमें पढ़ना था वो है आपका ट्रैफिक स्पीड स्टडी। क्या है, traffic speed study, traffic speed study, ठीक है। देखिए ट्रैफिक स्पीड स्टडी में हमें ट्रैफिक में जो मतलब यानी कि जो व्हीकल्स चल रहे हैं उनकी स्पीड के बारे में हमें स्टडी करनी है और उससे रिलेटेड डेटा को प्रेजेंट करना, तो वो भी अभी देखना है, ठीक है। तो देखिए ट्रैफिक स्पीड स्टडी जो है इसमें क्या होता है आपका, ट्रैफिक स्पीड स्टडी में हमें क्या करना होता है कि ये आपका <clears throat> बताता है कि इसमें, इसमें एक तो हमें दो, दो, दो डेटा के बारे में पढ़ना, दो दो स्पीड स्टडी के बारे में जाना है। एक तो आपका स्पॉट स्टडी होता है, ठीक है, और दूसरा एवरेज मीन एवरेज या मीन स्पीड होता है, ठीक है। तो सबसे पहला लिख लेते हैं यहाँ पे स्पॉट स्पीड, ठीक है, स्पॉट स्पीड, ठीक है। स्पॉट स्पीड में क्या रहता है आपका कि ये जैसे होता है किसी, जैसे मान लेते हैं कि आपका ये रोड है, ठीक है, आपका ये रोड है, ठीक है, और इस पर्टिकुलर जगह से, ठीक है, जो भी गाड़ियां जा रही हैं, ठीक है, यहाँ पे हमने कुछ अपना मशीन इंस्ट्रूमेंट कुछ भी सेट कर दिया है। जैसे आप देखते होंगे मूवीज वगैरह में कि एक आ, कार में एक पुलिस इंस्पेक्टर बैठा रहेगा और उसमें क्या रहेगा, रडार वगैरह कुछ लगा रहेगा, वो सिस्टम लगा रहेगा कि कोई भी गाड़ी अपने निश्चित design स्पीड से अधिक, यानी कि जो ट्रैफिक की जो, जो व्हीकल की स्पीड लिमिट है उससे आगे जाती है तो इसमें क्या सायरन बजने लगता है। तो सेम चीज होता है, ठीक है। हमें क्या होता है किसी एक इस पर्टिकुलर जगह पे, ठीक है, हमें स्पॉट स्पीड निकालनी है, इंस्टेंटेनियस स्पीड निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, स्पॉट स्पीड मतलब क्या होगा, it is, it is instantaneous, instant, instantaneous speed of, of any vehicle, यानी कि जब आप मूविंग कंडीशन में हैं, आप मूव कर रहे हैं, उस टाइम पे अचानक से आपकी स्पीड को मेजर कर लेना, कैलकुलेट कर लेना किसी भी मीडियम से, किसी भी तरीके से, ठीक है। It is an instantaneous speed of an, of a, of a vehicle, ठीक है, ऑफ अ व्हीकल। अब इसमें क्या है, दूसरा चीज क्या है, it is an instantaneous, यहाँ ए नहीं लिखा था, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे ए नहीं लिखा था, ठीक है। अब दूसरा ये तो हो गया आपका स्पॉट स्पीड। दूसरा आपका क्या है, ठीक है, ये तो पहला था, सॉरी, ठीक है, देखो यहाँ पे ये पहला था तो यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट। सेकंड आपका है आपका एवरेज, एवरेज और मीन स्पीड, एवरेज और मीन स्पीड। देखिए एवरेज और मीन स्पीड नाम से ही समझ में आ रहा है क्या है आपका, कि स्पीड जो भी आपके पास है उसका एवरेज या मीन निकाला गया है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, it is an, it is an, अब इसमें देखो इसकी जरूरत क्या पड़ती है, पहले ये देख लेते हैं। स्पॉट स्पीड में क्या था कि हमने क्या किया कि जैसे किसी एक जगह पे, इस जगह पे हमने हर एक गाड़ियों का क्या निकाल लिया, स्पॉट स्पीड निकाल लिया। मान लेते हैं किसी गाड़ी का थर्टी आया, किसी का फोर्टी, किसी का फिफ्टी, किसी का सिक्सटी। अब क्या है कि अलग-अलग गाड़ियाँ अलग स्पीड से चली, कार बहुत तेज चल रही है, ट्रक उससे भी ज़्यादा तेज या धीरे चल रही है, बाइक उससे भी ज़्यादा तेज, बहुत ज़्यादा हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ज़्यादा तेज चल रही है, ठीक है। तो हर चीज़ का अलग एक क्या आया, स्पॉट स्पीड आया, तो उसका एवरेज यहाँ पे निकाला गया है, ठीक है। तो क्या होगा एक तरह से एवरेज या मीन स्पीड आपका क्या होगा, it is an average of spot speed, it is an average of spot speed, ठीक है, at any given instant, at any given instant, ठीक है, एट एनी गिवन इंस्टेंट। अब इसमें क्या है कि ये तो हो गया। अब एवरेज या मीन स्पीड जो होती है ये दो टाइप की होती है, ठीक है। फर्स्ट यहाँ लिखते हैं एवरेज या मीन स्पीड जो आपका होता है ये दो टाइप का होता है। फर्स्ट आपका है यहाँ पे क्या, टाइम मीन स्पीड, यहाँ पे लिखते हैं फर्स्ट ए लिख देते हैं इसको, ठीक है, time mean speed, time mean speed, ठीक है, टाइम मीन स्पीड, ठीक है। ये क्या होता है आपका, बहुत ही सिंपल है, इसमें न्यूमेरिकल भी बनते हैं, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा और नोट जरूर करते चलिएगा। मैं हमेशा कहता हूँ अपनी नोट जरूर प्रिपेयर करते चलिए। टाइम मीन स्पीड जो होता है, ठीक है, ये क्या होता है कि आपका एवरेज होता है स्पीड, यानी कि जो भी व्हीकल किसी एक जगह से पास हो रहे हैं उसका एवरेज होता है, ठीक है, एवरेज लिया जाता है। तो इसको लिख देते हैं आपका क्या, it is It is an average of speed of all the vehicles, it is an average of speed of all the vehicles, ठीक है, passing a point, passing from a, from any point लिख देते हैं, passing from any point, ठीक है, on a highway, on a highway, on a highway over specified interval. क्या होगा आपका? ओवर स्पेसिफाइड इंटरवल, ठीक है। ये हो गया क्या आपका टाइम मीन स्पीड। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिए फॉर्मूला इसका बहुत सिंपल है, ठीक है। इसमें क्या होता है, V T is equal to क्या है आपका, V T is equal to sigma V I upon N, ठीक है। बहुत सिंपल फॉर्मूला है। इसका क्या मतलब है, यानी कि जितने भी आपने स्पीड लिए थे, जो 30 40 50 60 70, तो इसका आप क्या लिख सकते हैं सिंपल, सिंपल करने के लिए V one plus V two plus V three plus V, ठीक है, लास्ट तक जो भी है अपॉन एन, ठीक है। अब एन मतलब कि जितने नंबर ऑफ व्हीकल का आपने क्या लिया, स्पीड मेजर किया, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं क्या आपका, यहाँ पे वी टी आपका क्या है, वी आई क्या है आपका, वी आई है instantaneous, instant, instantaneous speed of vehicles, ठीक है, इंस्टेंटेनियस स्पीड ऑफ व्हीकल्स, ठीक है। और दूसरा आपका क्या है, N equal to number of vehicles. अब ये जो स्पीड मेजर की जाती है किसमें की जाती है, के एम पी एच यानी किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, देखिए ये हो गया आपका क्या, एक टाइप, ठीक है, क्या है आपका टाइम मीन स्पीड। अब दूसरा आपका क्या है, यहाँ पे दूसरा देखते हैं, दूसरा आपका है आपका स्पेस मीन स्पीड। क्या है आपका, space, space mean speed, space mean speed, ठीक है। स्पेस मीन स्पीड में क्या है आपका, देखिए इसमें आपका है कि इसको हम लिख सकते हैं it is harmonic, harmonic mean of all the, harmonic mean of all the speed, ठीक है, यानी कि जितने भी आपने निकाला है, ठीक है, डेटा, ठीक है, उसका हार्मोनिक मीन होता है, it is harmonic mean of all the speed, ठीक है, ऑल द स्पीड। अब इसको देखो, इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पे होगा V T equal to N upon क्या हो जाएगा, sigma one upon V I, ठीक है। अब इसको हम सिंप्लीफाई वर्जन क्या लिख सकते हैं, ये एक तरह से one upon V one plus one upon V two plus ऐसे so on up to one upon V I, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए। अब देखो इसमें एक क्वेश्चन ये बनता है कि आपका क्या होता है, इसमें एक क्वेश्चन ये बनता है कि आपका वी टी अधिक आता है या वी, आ, वी, वी टी अधिक आता है या वी आपका ये वी एस है, सॉरी ये आपका यहाँ पे वी एस है, ये आपका क्या है वी एस है, स्पेस मीन है, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन बनता है कि वी टी ज्यादा है या वी एस की वैल्यू ज्यादा आती है, ठीक है, यानी कि आपको बताना है कि वी टी अधिक है या वी एस। तो आपका जो भी होता है वैल्यू हमेशा वी टी की अधिक आती है, किसकी, वी टी आपका हमेशा ज्यादा होता है, यानी टाइम मीन स्पीड आपका हमेशा ज्यादा होता है, यानी इस बजाय किसके, स्पेस मीन स्पीड के, ठीक है, टाइम मीन स्पीड आपका हमेशा ज्यादा होता है। दूसरी चीज क्या होता है कि अगर एक कंडीशन इसमें लिख लीजिए, if all the vehicles, if all the vehicles, if all the vehicles are moving, are moving with the same velocity, with the same velocity, ठीक है, यानी कि all the vehicles are moving with the same velocity, then, then आपका क्या होगा, एवरेज और मीन स्पीड इक्वल टू क्या हो जाएगा, टाइम मीन स्पीड, ठीक है, equal to space mean speed, यानी कि आपका दोनों बराबर हो जाएगा, ठीक है, स्पेस मीन स्पीड। तो ये है आपका क्या, ट्रैफिक आपका जो भी था, ठीक है, ट्रैफिक स्पीड स्टडीज में average, uh, spot study, spot speed और एवरेज मीन स्पीड, और एवरेज मीन स्पीड के अंदर आपका टाइम मीन स्पीड, स्पीड और स्पेस मीन स्पीड, ठीक है। तो यहाँ पे इसके बाद फिर आपका आता है, इस पे देखिए कभी-कभी क्वेश्चन ये आता है कि आपका average mean, uh, sorry time mean speed अधिक होता है या स्पेस मीन स्पीड, तो वो आप <coughs> सॉरी स्पेस मीन स्पीड ज्यादा होता है या टाइम मीन स्पीड, तो उसको वो आप बता सकते हो, ठीक है। क्या होगा हमेशा टाइम मीन स्पीड आपका हमेशा ज्यादा होता है और स्पेस मीन स्पीड आपका कम होता है। दूसरा ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, ठीक है, ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, ठीक है। हो सकता है आपको ये फॉर्मूले दूसरी तरह से लिखे हुए दिखे, मैंने उसको सिंप्लीफाई किया है।
सॉरी, और दूसरा आपका ये फॉर्मूला है, ठीक है। इस पे कभी कभी क्या होता है, न्यूमेरिकल आ जाता है, ठीक है, आपको ढेर सारा क्या दे देगा, आपको दे देगा, जैसे स्पीड दे देगा जो मैंने यहाँ पे लिखा था तीस, चालीस, पचास, साठ, ठीक है, ये प्लस और ये सत्तर मान लीजिए दे दिया। तो आप सभी को क्या करना पड़ेगा, जैसे इसको हम टाइम मीन स्पीड निकाल रहे हैं, सब आप जोड़ दीजिए, ठीक है, और क्या बन जाएगा आपका ये एक तरह से ये टू फिफ्टी बन जाएगा, ठीक है, अपॉन एन, यानी पांच व्हीकल का है तो फाइव कितना आएगा फिफ्टी, यानी कि आपका फिफ्टी मीन स्पीड आया इधर से। और अगर इस फॉर्मूले से इसको करें, ठीक है, इस फॉर्मूले से करें तो ये क्या बनेगा आपका, यहाँ पे देखते हैं five upon one upon thirty plus one upon forty plus one upon fifty plus one upon sixty plus one upon seventy, ये आपका जो भी बनेगा लगभग ये आएगा आपका फोर्टी फाइव के आसपास आएगा, ठीक है, फोर्टी फाइव के आसपास आएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको दिख भी गया कि वी एस जो है आपका कम है और वी टी आपका ज़्यादा है, ये आपका करेक्ट हो गया। ओके, आप इसको एक बार चेक कर लीजिएगा, एक्चुअल नहीं थोड़ा सा कुछ पॉइंट वॉइंट आएगा। फिर अब इसके बाद फिर आपका है कुछ और टॉपिक है, वो सब हम लोग अब डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। अभी जो आपने पढ़ा है उसको जरूर रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। कभी कभी मैंने बताया ना कि SSC je में एक एक दो दो नंबर के बहुत, मतलब एक एक नंबर के छोटे छोटे क्वेश्चन इसी सब टॉपिक से आते हैं, बेसिक चीजें से आपके SSC je के क्वेश्चन बनते हैं, बहुत सिंपल होता है और आपको लगता भी है सिंपल पेपर है, बट आप क्या होता है एक एक चीजों पे गौर नहीं किए रहते, ध्यान से टाइम नहीं दिए रहते, ठीक है, इसलिए आपको क्वेश्चन दिक्कत होती है कर, बनाने में। तो आप लोग इसको जरूर लिख लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, कोई पॉइंट में दिक्कत आती है तो हमें कमेंट करिएगा और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, वहां पे आप पूछ सकते हो, नोट्स प्रिपेयर करते रहिए। बाकी फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Love you all, bye bye.